अनन्या पांडे और ईशान खटर ने तीन साल तक डिटिंग करने के बाद इसे छोड़ दिया है. दोनों लंबे समय से अपने अफवाह भरे प्रेम प्रसंग के बारे में सूक्षम संकेत दे रहे थे. जहां इन दोनों में से किसी ने भी कभी अपने रिष्टे को ओफिशियल नहीं किया था. वहीं अब कहा जा रहा है कि अनन्या को आदित्य रोय कपूर में फिर से प्यार मिल गया है. टियो आई के मुताबिक अनन्या और आदित्या एक दूसरे के काफी करीब हो गए हैं और उनकी दोस्ती दिन बदिन मजबूत होती जा रही है. हाला कि उन्हें कभ वाले लवड्स कभी भी जल्दी एक साथ कदम रखेंगे. अनन्या और ईशान ने खाली पीली के सेट पर काम करते हुए डेटिंग शिरू कर दी थी. हाला कि उनका रिष्टा अल्पकालिक रहा. यह एक आपसी निर्नय था और चीजे सकारात्मक रूप से समाप्त हुई है. दोनों एक दूसरे के साथ सोहाद पूर्ण बने रहेंगे. उन्होंने महसूस किया कि चीजों को देखने का उनका तरीका एक दूसरे से थोड़ा अलग था. कहा जा रहा था कि अनन्या और ईशान एक सीरियस रिलेशन्शिप में थे और वे इसे छुपा कर रखना चाहते थ अतीत में ईशान और अनन्या ने अपने रिष्टे को लगभग स्पष्ट कर दिया था, जब ईशान ने अनन्या के जनम दिन पर एक सन किस तस्वीर साजा की थी.